हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का YouTube channel masters in ethical hacking पे। तो दोस्तों आज मैं आपको जिस टॉपिक के बारे में बताने वाला हूँ ये अपने आप में काफ़ी एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी टॉपिक है। मतलब एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी मैं इसीलिए कह रहा हूँ क्योंकि ये एक जो टूल है, ये जो सॉफ्टवेयर है जिसके साथ आज हम वर्क करने वाले हैं, इसकी ज़रूरत सभी को है। As a red teamer expert उस आ, इसकी आपको ज़रूरत पड़ेगी, as a cyber security expert आपको ज़रूरत पड़ेगी, एज अ नेटवर्क एडमिनिस्ट्रेटर आपको ज़रूरत पड़ेगी। यानी कि साइबर सिक्योरिटी से जुड़े हुए अलग अलग फील्ड्स में अगर आप कहीं भी वर्क करते हैं या सोच रहे हैं या अपना फ्यूचर बनाना चाहते हैं तो ये टूल आपके लिए बहुत ज़बरदस्त है। इवन नेटवर्क एडमिनिस्ट्रेटर के लिए तो बहुत ज़्यादा ज़बरदस्त है ही। तो गाइज़ बहुत इंटरेस्टिंग टॉपिक है, पूरा हम प्रैक्टिकल करने वाले हैं। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आएगा। तो सबसे पहले मैं आपको टूल का इंट्रोडक्शन दे देता हूँ कि टूल है क्या वास्तव में। तो सबसे पहले हम यहाँ पे देख लेते हैं गाइज़, जिस टूल की हम बात कर रहे हैं लेविन पॉन के नाम से ये टूल है। अब इस टूल की कुछ खासियतें हम देख लेते हैं। ये एक तरह की स्क्रिप्ट है, ठीक है, जिसके अंदर एक्टिव डायरेक्टरी को लेकर बहुत सारी जो चीज़ें हैं पहले से ही एडजस्ट कर दी गई हैं। जिन लोगों ने इन्यूमरेशन का नाम नहीं सुना है वो इन्यूमरेशन वाला वीडियो देख लेना मेरा, उससे आपको आइडिया लग जाएगा। ये अकेले एकमात्र टूल से जो हम दुनिया भर के अलग अलग टूल्स यूज़ करते हैं इन्यूमरेशन के लिए, वो अकेले टूल से ही बहुत सारी जो चीज़ें हैं वो हम पता लगा सकते हैं, अपने सिस्टम को सिक्योर कर सकते हैं, सिस्टम की कमियों का पता लगा सकते हैं, नेटवर्क की कमियों का पता लगा सकते हैं। मतलब ऑल इन वन ये टूल है अपने आप में। गाइज इसकी जो खासियतें हैं, यूजेस हैं, आप इसमें देख सकते हैं। इसका यूज़ और इंस्टॉलेशन तो प्रोसेस यहाँ पे लिखा हुआ है कि आप इसे कैसे इंस्टॉल करेंगे। फिर भी मैं आप लोगों को बता देता हूँ, इसी चीज़ को हम प्रैक्टिकल करेंगे। डायरेक्टली आपको काली लिनक्स के अंदर इसे यूज़ करना है। जो लोग बिल्कुल बिगनर हैं, कम से कम काली लिनक्स तो आपके पीसी में इंस्टॉल होना ही चाहिए। और काली लिनक्स अगर इंस्टॉल नहीं है तो आप इंस्टॉल कर लीजिए, उसका भी वीडियो मैंने डाला हुआ है इस चैनल पे। नहीं तो M E H two point zero पे भी आपको इसका काली लिनक्स इंस्टॉलेशन का, वर्चुअल मशीन का पूरा जो वीडियो है वो आपको वहाँ पे मिल जाएगा। तो आप इसके फीचर्स देखिए कितने ज़बरदस्त हैं। यहाँ आप देख सकते हैं, मतलब वन क्लिक में सारी चीज़ें आप काम कर सकते हैं। इसने एग्जाम्पल के जरिए आपको बता रखा है कि जो भी चीज़ आप चेक करना चाहें वो कैसे कर सकते हैं। So there are the example, different different examples यहाँ इसने हमें दिए हुए हैं। तो इसीलिए मुझे काफ़ी ज़बरदस्त लगा। इसके अंदर मेन मेन्यूज़ देखिए, फिर उससे रिलेटेड अलग मेन्यूज़, मतलब जो भी काम करना है ना, ऑल इन वन टूल। मतलब ऐसा नहीं है अच्छा इसे इंस्टॉल करने में बहुत टाइम लगेगा, और इस तरह के टूल्स को इंस्टॉल करने में जब आप इंस्टॉल करने बैठेंगे आपके सामने प्रॉब्लम्स आएंगी तो आपको पता चलेगा कि इस तरह के वीडियोज़ को बनाने में हमें कितना टाइम लगता होगा। And guys we just need your attention and support. Okay, तो फिलहाल शुरू कर देते हैं इस वीडियो को। सबसे पहले मैं आपको बता दूं, यहाँ पे हम हमने इसे कर लिया है लॉगिन। एंड लॉगिन करने के बाद ऑलरेडी मैं इस डायरेक्टरी के अंदर हूँ, बट फिलहाल हमें ये करना था, मतलब शुरू से इंस्टॉलेशन की अगर हम बात करें, क्योंकि अगर मैं आपको इंस्टॉलेशन दिखाने बैठूंगा तो इस इंस्टॉलेशन में कम से भी कम ट्वेंटी मिनट्स तो कम से कम मान के चलिए, तो ट्वेंटी मिनट्स तक आपको वेट करनी पड़ती। इसीलिए मैं आपको पूरा प्रोसेस बता देता हूँ।
सो गाइस सबसे पहला यहाँ पे आपको ये कमांड देनी है और ये हमें बता रहा है कि भाई ऑलरेडी ये जो फाइल है आपके पास एग्जिस्ट है, तो हम इस फाइल के अंदर देख लेते हैं। उसके बाद सेकंड जो कमांड है आपको जाना है इस वाले फोल्डर के अंदर और एंटर कर देना है। एल एस से इसके अंदर की फाइल्स को आप देख पाएंगे कि इसके अंदर कौन कौन सी फाइल्स हैं। गाइस शुरुआत में जब आप इसे इंस्टॉलेशन करेंगे तो आपको लगभग लगभग तीन या चार फाइलें मिलेंगी, जैसे कि एक, दो, तीन और एक ये वाली फाइल। तो आपको तीन चार फाइलें ही आपको शुरुआत में देखने को मौका मिलेगा जब आप इसे इंस्टॉल कर लेंगे। इंस्टॉल करने से पहले आपको कमांड देनी होगी C H mod plus X और इंस्टॉल डॉट एस एच, और उसके बाद ऐसे ही दूसरी जो फाइल है उसका मोड भी आपको चेंज करना पड़ेगा, क्योंकि अगर आप इंस्टॉल करना चाहते हैं ना तो डायरेक्टली ये इंस्टॉल नहीं होगा, आपको ना इसका जो मोड है वो चेंज करना पड़ेगा। ये दो कमांड देने के बाद जैसे ही आप एंटर करेंगे इनका मोड चेंज हो जाएगा। अब बात आती है इंस्टॉलेशन इंस्टॉल करने की, तो आपको कमांड दे देनी है sudo install dot S H, ठीक है। तो सॉरी डॉट स्लैश आपको शुरुआत में लगाना होगा। तो उसके बाद ये जो टूल है ये जो है वो इंस्टॉल होना स्टार्ट हो जाएगा। जैसे कि मैंने बताया कि इसमें बहुत ज़्यादा समय लगता है और it will take long time, मतलब ये इंस्टॉलेशन जो है वो स्टार्ट हो जाएगी। फ़िलहाल मैं इसे बंद कर रहा हूँ because it will take more time. यानी जैसे ही ये इंस्टॉल हो जाता है पूरा का पूरा जो टूल है, जैसे ही ये इंस्टॉल हो जाता है, अब सवाल आता है इसे यूज़ कैसे करें, रन कैसे करना है। तो गाइज़ बहुत आसान है, आप इसे रन करिए सूडो के साथ, टूल का नाम लिखना है आपको सेम, इसकी जो सेकेंड फाइल है लेन विन के नाम से जो फाइल है वो हम यूज़ करेंगे, और उसके बाद आप लिखिए डैश एच फोर हेल्प, ठीक है। अगर ये सही से इंस्टॉल हुआ तो इसकी जो हेल्प और यूजेस हैं वो आपको दिख जाएंगे। मैं आपको दिखा देता हूँ, आप यहाँ पे देख सकते हैं इसके जितने भी यूजेस हैं, किसने बनाया, क्या पर्पज़ है। जैसे देखिए यहाँ पे दे रखा है डी सी I P और अ टारगेट डोमेन, यूज़र नेम, आप जिस भी चीज़ को करना चाहते हैं, क्या क्या चीज़ें चेक करना चाहते हैं, यहाँ पे उसके जो सपोर्टिंग ऑप्शंस हैं वो यहाँ पे लिखे हुए हैं, और इसका यूज़ मैंने आपको पहले भी बता दिया है। अच्छा गाइस, इतना करने के बाद मैं आपको एक सिंपल यूज़ बताता हूँ। मान लीजिए आप अपनी मशीन को चेक करना चाहते हैं कि उसमें कोई वल्नरेबिलिटीज़ तो नहीं है, कोई लूप होल तो नहीं है, या फिर नेटवर्क को सिक्योर करना चाहते हैं, तो उस कंडीशन में आपको सिंपली एक कमांड देनी है। यहाँ पे यहाँ पे आपको लिख देना है टी और जो भी आपकी टारगेट मशीन है उसका I P address आप यहाँ पे लिख दीजिए। उसके बाद एक नेटवर्क में देखिए काफ़ी सारी डिवाइसेस होती हैं, तो एज अ सर्वर भी आप इसे चेक कर सकते हैं। दूसरा आप चाहें तो इसकी आउटपुट फाइल को कहीं पे स्टोर कर सकते हैं, तो वो अभी हम नहीं कर रहे हैं। सिंपली आपको ये कमांड देनी है और एंटर कर देना है। आप यहाँ पे देखेंगे आ, ओके, ये अभी थोड़ा सा एरर हमें शो कर रहा है क्योंकि हमने इसकी इंस्टॉलेशन को थोड़ा इनकम्प्लीट छोड़ा हुआ था। बाकी मैं आपको दिखाता हूँ कि ये किस तरह से काम करेगा, और नेट ई एक्स एक्स इंस्टॉल कर लेंगे वो भी एक बार आसानी से हो जाता है। तो मैं आपको दिखाता हूँ जैसे ही आप ये कमांड देंगे, क्योंकि I know कि अगर हम बीच में किसी भी चीज़ को क्विट कर रहे हैं तो इस तरह के एरर्स कॉमन सी बातें आ जाती हैं। तो गाइस देखिए जैसे ही हमने यहाँ पे टी कमांड दी और अपना टारगेट ऐड किया, आफ्टर एडिंग the target आप यहाँ पे देखेंगे कि ये शुरुआत में किस तरह से वर्क करता है। सबसे पहले देखिए ये डोमेन्स अपने बाय डिफ़ॉल्ट लेकर चल रहा है, डोमेन कंट्रोलर्स बाय डिफ़ॉल्ट लेकर चल रहा है, इन सब के अलावा पोर्ट्स वगैरह को ये लेकर चल रहा है। मतलब इसमें जो ज़रूरी चीज़ें हैं, here you can see word list इसने ऑटोमेटिकली अप्लाई कर दी है यहाँ पे, जो इसकी ज़रूरी वर्ड लिस्ट है। इन सब के अलावा जैसे ही आप इसे आगे बढ़ाएंगे अलग अलग तरह से जो चेक है और टेस्ट करना जो है वो स्टार्ट कर देगा। इन सब के अलावा आप यहाँ पे देखेंगे ये दिखा रहा है कि चूज़ the following option, आपको कोई भी एक ऑप्शन चूज़ करना है कि इंटरेक्टिव मोड में जाना चाहते हैं तो एंटर कर दीजिए, और अगर आप ऑथेंटिकेशन में जाना चाहते हैं तो ए, और कॉन्फ़िगरेशन मोड में जाना चाहते हैं तो सी कर सकते हैं। एग्जिट लिख के इसे बंद भी कर सकते हैं। तो गाइज मैंने एंटर प्रेस किया। एंटर प्रेस करने के बाद आप यहाँ पे देखेंगे अलग अलग तरह से इसने चेकिंग जो है वो वहाँ पे स्टार्ट कर दिया। आफ्टर the checking जैसे ही ये कंप्लीट हो जाता है आपके सामने आ जाता है मेन मेन्यू वाला list, please choose from the following options, और आपको इनमें से जो भी वर्क आप करना चाहते हैं वो आपको सिलेक्ट करना पड़ेगा। मान लीजिए आप वल्नरेबिलिटीज़ को चेक करना चाहते हो तो number seven, M S S Q L को देखना चाहते हो तो एट, तो यहाँ पे अलग अलग ऑप्शंस दिए हुए हैं। तो गाइज़ यहाँ पे आप देखेंगे जैसे ही मैंने एक ऑप्शन सिलेक्ट किया, मैंने ऑप्शन सिलेक्ट कर लिया नंबर सेवन, नंबर सेवन को जैसे ही मैंने सिलेक्ट किया तो देखो वल्नरेबिलिटीज़ को चेक करने वाले कितने सारे ऑप्शंस मेरे सामने आ गए कि भाई आप अपने पीसी पर जो आपका मशीन है उस पर किस तरह की वल्नरेबिलिटीज़ को चेक करना चाहते हैं। तो there are lots of option, जो भी ऑप्शन आप यूज़ करना चाहते हैं उसका आपका नंबर आपको एंटर करना है और बैक जाना है तो आप बैक लिखेंगे, उससे बैक पहुंच जाएंगे। तो यहाँ पे अलग अलग ऑप्शंस थे और अलग अलग तरह के जो टेस्ट हैं वो आप यहाँ पे कर सकते हैं। तो guys this is the way. जैसे कि अभी ये अगेन, जैसे कि मैं आपको थोड़ा सा आइडिया दे देता हूँ कि ये किस तरह से काम करेगा। फॉर एग्जांपल हम इसे एंटर कर देते हैं। After entering it it will take some time. जैसे कि आप देखेंगे बाइंडिंग टू the host ये आपको दिखा रहा है, तो इसमें थोड़ा समय लगेगा। ओके गाइस, तो आप देख सकते हैं जैसे ही ये कनेक्टिंग the host ये वाला जो वर्क क्लियर हुआ तो उसके बाद ये सारी जो कमांड्स हैं वो हमारे पास आ जाएंगी। अब आप इसमें से जो भी वर्क करना चाहते हैं, जैसे कि आप देखेंगे रीरन करना चाहते तो नंबर वन, एक्टिव डायरेक्टरी के बारे में जानना चाहते हैं तो टू, ए डी सी एस के बारे में थ्री, तो यहाँ पे अलग अलग दिया हुआ है। आप जो भी वर्क करना चाह रहे हैं, फॉर एग्जांपल अगर हम नंबर टू ऑप्शन सेलेक्ट करते हैं तो उससे रिलेटेड जो ऑप्शन है हमारे सामने आ जाएंगे। आप यहाँ पे देखिए there are twenty six option, यानी एक्टिव डायरेक्टरी से जुड़े हुए यहाँ पे लगभग लगभग ट्वेंटी सिक्स ऑप्शन हमारे सामने आए और जो ज़रूरी टूल्स होते हैं जिनकी मदद से वो वर्क किया जाता है वो इसके साथ साथ ऑलरेडी इंस्टॉल हो जाते हैं। हालांकि इससे पहले मैंने ब्लड हाउंड के बारे में बताया, जब एक्टिव डायरेक्टरी क्या है उसके बारे में बताया था, तो ये टूल मैं आप लोगों को पहले ही बता चुका हूँ। तो यहाँ पे देखिए उनसे रिलेटेड ऑप्शंस आ गए। इन सब के अलावा आप देखिए यहाँ पे क्लियरली दिखाया गया है, तो जो भी ऑप्शन सिलेक्ट करेंगे उसके अंदर आप देखिए उससे रिलेटेड जो प्रॉपर्टीज़ है वो यहाँ पे वर्क कर रही हैं एक एक करके। तो ऐसे ही अगर आप बैक जाना चाहते हैं तो बैक लिखिए, बंद करना चाहते हैं तो एग्जिट आप कर सकते हैं।
So guys इसीलिए काफ़ी ज़बरदस्त टूल है। एक वीडियो में तो ये कवर अप नहीं हो पाएगा, लेकिन आप लोग इस पर ट्राई ज़रूर करें, because कुछ लिमिटेशंस की वजह से भी हमें यहाँ पे लिमिटेड चीज़ें ही जो हैं वो शो कर सकते हैं, आप सभी जानते हैं। तो फिलहाल हम इस वीडियो में जानेंगे इतना ही। आपकी कोई भी क्वेरी हो और आप चाहते कि इस तरह के वीडियोज़ भी मैं आगे बनाता रहूँ तो उसके लिए देखते रहिए YouTube channel Masters in Ethical Hacking. Thank you friends, good bye.